लोकसभा का अंतिम चरण 19 मई को समाप्त हो गया। अब जीत और हार का आंकलन करने में लोग जुट गए हैं। इस संबंध में भाजपा के आगरा लोकसभा सीट के प्रत्याशी कैबिनेट मंत्री प्रोफेसर एसपी सिंह बघेल की धर्मपत्नी मधु बघेल से पूछा गया कि वो जीत के प्रति कितनी आश्वस्त हैं, तो उन्होंने तपाक से जवाब दिया कि वो 200 प्रतिशत जीत के प्रति आश्वस्त हैं।
जीत के प्रति हम 200 परसेंट आश्वस्त हैं। और चारों तरफ जब सब लोग आके बताते हैं पूरा कैलकुलेशन तो कहीं से कमी लगी नहीं रही है। चाहे विरोधियों ने कितना भी विरोध किया हो, उसके बावजूद भी हम लोग हंड्रेड वन परसेंट जीतेंगे।
पूर्व में सिकंदरा राव से चुनाव लड़ चुकी हैं। एमएलए का चुनाव लड़ चुकी मधु बघेल ने विपक्षियों पर जमकर निशाना साधा।
पता नहीं कहीं मैं, कहीं ना कहीं मेरा दिल अंदर से यही गवारा नहीं करता कि पहले से ही बहुत ज़्यादा खुश हुआ जाए, क्योंकि मैंने देखा है बहुत ज़्यादा खुशियाँ जो लोग मनाते हैं उनको दो थोड़ी देर बाद ही ईश्वर शायद एक तमाचा मुँह पे मार देता है कि ज़्यादा खुश नहीं होना चाहिए। जब खुशी आपके घर पर आ जाए, आपकी झोली में आ जाए, तब खुश होने का मज़ा ही अलग है। तभी खुश होना चाहिए कि जिस तरह सब लोग आके बोलते हैं कि जीत की मुबारकबाद ले लो, बहुत अच्छी बात है। ये उनका प्यार है, उनका सम्मान है कि वो चाह, वो उनके दिल में है कि वो चाहते, ये सोच भी नहीं रहे हैं कि हम लोग कहीं हारेंगे। पर मैं फिर भी एक ही बात बोलती हूँ कि पूरा रिजल्ट सामने आ जाए, उसके बाद खूब धूम धड़ाका, खूब मिठाई, जैसा चाहो आप लोग कर लेना।
मधु बघेल से जब पूछा गया कि आप एक गृहिणी हैं, उसके बाद भी आप जनता की बात सुनती हैं, उनका ध्यान भी रखती हैं, ये सब कैसे संभव हो पाता है? इसके साथ ही मधु बघेल ने आगरा की जनता का भी आभार जताया है।
पता नहीं ये कुछ ईश्वर ने मुझे भी बघेल साहब में जितनी कैपेसिटी है, बहुत ज़्यादा स्टेमिना है, तो कहीं ना कहीं हो सकता है मुझे भी उनके साथ रह के थोड़ी सी स्टेमिना और कुछ कैपेसिटी इतनी ईश्वर ने दे दी है कि जब उनकी अर्धांगिनी बनाया है तो वो भी चाहते होंगे कि मैं थोड़ा उनकी उतनी मदद कर पाऊँ, उतनी ही ताकत मेरे अंदर थोड़ी सी तो दे दी है ना, ताकि मैं घर का भी, घर तो खाना तो मैं खैर जब बघेल साहब आते हैं तभी बनाती हूँ या बच्चे आते हैं तो बाकी तो मैं थोड़ा हल्का फुल्का ही काम करती हूँ ज़्यादातर। पर पूरी पब्लिक जो भी है, गांव देहात से जो भी आए, जितना मुझसे हो सकता है यथासंभव मैं पूरा काम करने की कोशिश करती हूँ।
टिकट के बारे में मधु बघेल ने प्रधानमंत्री का शुक्रिया अदा किया। मधु बघेल का कहना है कि उन्हें उम्मीद नहीं थी कि आगरा से टिकट मिलेगी, लेकिन बिना मांगे ही संगठन ने दे दिया। इससे बड़ा और क्या इनाम हो सकता है।
तो मोदी लहर तो है ये, मोदी लहर तो बहुत ज़बरदस्त है, उनके सामने कोई टिक ही नहीं सकता क्योंकि कोई है ही नहीं उनके सामने, ना पर्सनैलिटी में, ना उनकी नॉलेज में, और ना जो एक रौब है। लगता है मोदी जी नहीं, ज़बरदस्त कोई एक बबर शेर चला आ रहा है और ऐसे ही व्यक्ति की हमारे देश को ज़रूरत है और वही प्रधानमंत्री बनेंगे, कोई दूसरा है ही नहीं।
23 मई को होने वाली काउंटिंग का पूरे देश के लोगों को बेसब्री के साथ इंतजार है। देश में कई जगहों पर कई दिग्गजों की साख दांव पर है, लेकिन सभी प्रत्याशी अपनी अपनी जीत के प्रति आश्वस्त हैं। लेकिन जनता जनार्दन ने किसको जनाधार दिया है, ये तो 23 मई को ही ईवीएम का पिटारा खुलने के बाद पता चलेगा। सी न्यूज के लिए विनोद जूनियर की रिपोर्ट।